जय श्री ओम नमः सिद्धेभ्यः। जय श्री महावीराय नमः। जय श्री परंपराचार्य गुरुवे नमः। जय श्री उमा स्वामी गुरुवे नमः। जय श्री शांति सागर गुरुवे नमः। जय श्री विद्यानंद गुरुवे नमः। मोक्ष मार्गस्य नेतारं भेत्तारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये। मङ्गलं भगवान् वीरो, मङ्गलं गौतमो गणी, मङ्गलं कुन्दकुन्दार्यो जैन धर्मोस्तु मङ्गलम्। तत्वार्थ परम मांगलिक ग्रंथ है। आचार्य कुंद कुंद के पट्ट शिष्य आचार्य उमा स्वामी द्वारा यह विक्रम की प्रथम शताब्दी में लिखा गया सूत्रात्मक शैली है। संस्कृत इसकी भाषा है। दस अध्याय विभाजित है, सात तत्वों का इसमें वर्णन है। हम सभी लोग दसवां अध्याय मोक्ष अधिकार जिसमें देख रहे हैं किस प्रकार से आत्मा जो है कर्म को छोड़ करके, कर्म का त्याग करके आत्मा ऊपर की ओर किस प्रकार से जाता है। कल छठवें सूत्र अपन ने देखा था पूर्व पूर्व प्रयोगात, पूर्व के प्रयोग से आत्मा मतलब पूर्व के संस्कार से आत्मा जो है पहला कारण दिया था ऊर्ध्वगमन का। दूसरा कारण क्या दिया? असंगत्वात्, कि संग रहित, परिग्रह रहित, कर्म रहित होने से आत्मा ऊपर की ओर जाती है। तीसरा कारण बताया था बंध छेदात, बंध का अभाव होने से, क्योंकि आय होता रहेगा तो कर्मों का आय यदि होता रहेगा तो फिर कभी भी आत्मा ऊपर की ओर नहीं जाएगी। तो बंध का यहाँ पर क्या हो गया? अभाव हो गया। कर्मों का आना और बंद होना बंद हो गया, नाश हो गया कर्मों का। इसलिए क्या बोलते कि बंध का नाश होना, बंध का क्षय होना, बंध का अभाव होने का भी एक कारण है कि आत्मा ऊपर की ओर जाती है। और तीसरा, चौथा कारण दिया है तथा गति परिणाम। तथा गति परिणाम का मतलब क्या? तथा गति, जैसी गति है आत्मा की, जैसा स्वभाव है आत्मा का, ऊर्ध्वगमन जाना स्वभाव है, तो इस प्रकार से उसके परिणाम से जो है आत्मा जो है ऊपर की ओर जाया करती है। तो ये कल अपन ने छठवें सूत्र के माध्यम से ये चार बातें जानी, ठीक है ना। और आगे जो सातवां नंबर का जो सूत्र है इस सूत्र में इसके उदाहरण दिए जाएंगे। यहाँ तो कारण बता दिए, अब कारण को उदाहरण के माध्यम से भी हमको समझना है। तो आइए हम सूत्र नंबर जो सातवां है उसमें उदाहरण के माध्यम से जानते हैं कि पूर्व प्रयोगात क्या कहलाता है और जो असंगतवाद क्या कहलाता है, बंधच्छेदात क्या है और तथागति परिणाम क्या है। इन चारों को उदाहरण के माध्यम से अगले सूत्र में अपन इसको समझते हैं। सूत्र नंबर निकाल लेना, दसवें अध्याय का सातवां नंबर सूत्र है। आइए बोर्ड के माध्यम से सूत्र का उच्चारण करते हैं। दसम अध्याय का सूत्र नंबर सातवां, आविद्ध कुलाल चक्र वद व्यपगत व्यपगत लेपा लाबू वदेरंड वदेरंड बीज वदग्नि वदग्नि शिखावच्चे। ठीक है, फिर से देखिए एक एक शब्द को। आविद्ध आविद्ध कुल, कुलाल कुलाल चक्र वद व्यप व्यपगत व्यपगत लेपा लेपा लाबू लाबू वदे रंड वदे रंड बीज बीज वदग्नि वदग्नि शिखा वा शिखावच्चे। ठीक है, आविद्ध कुलाल चक्रवत व्यपगत लेपा लाबू वदेरंड बीज वदग्नि शिखावच्चे, ये सूत्र का उच्चारण हुआ। आविद्ध कुलाल चक्रवत, ये एक हो गया, ठीक है ना। दूसरा हो गया व्यपगत लेपा लावुवत, ये इससे ए निकल जाएगा। तीसरा एरंड बीजवत, फिर इससे आ निकलेगा अग्नि शिखावत, चाकता हो जाएगा वत और चा। इस प्रकार से चार जो पूर्व कारण कहे थे उन चारों के यहाँ पर उदाहरण बताए। अब इसका संधि विच्छेद करके भी देखते हैं। संधि देखिए, आविद्ध कुलाल, ठीक है, ऐसा लिख लीजिए, चक्रवत, फिर दिया है व्यपगत लेप, फिर अलाबुवत, ठीक है ना, फिर एरंड बीजवत, ठीक है, अग्नि शिखावत और फिर चा। इस प्रकार से संधि विच्छेद है। आपको शब्द थोड़े कठिन लग रहे हो तो घबराना नहीं है, क्योंकि इन शब्दों का अर्थ बहुत बिल्कुल सरल है, ठीक है ना। आविद्ध मतलब घुमाए हुए, घुमाए हुए।
कुलाल, कुलाल मतलब होता है कुम्हार। कुलाल का मतलब क्या है? कुम्हार। कुम्हार के द्वारा घुमाया हुआ, क्या घुमाया हुआ? चक्रवत। वत प्रत्यय क्या लगाता है? समान अर्थ के लिए, जैसे बालकवत, बालक के समान, ठीक है ना, शिशुवत, शिशु के समान। ऐसे चक्रवत, चक्र मतलब यहाँ चाक, चाक के समान। जैसा कुम्हार क्या करता है, घड़े बनाने के लिए चाक को घुमा देता है और एक बार घुमाने के बाद छोड़ देता है, फिर क्या होता है, चक्का अपने आप ही घूमता रहता है, ठीक है ना। तो अपन पूर्व प्रयोगात जो पहला कहा गया था सूत्र में, पूर्व संस्कार से, जैसे पहले एक बार घुमा दिया, अब वो घूमता रहा, तो क्यों घूम रहा है? पूर्व संस्कार से। ऐसे ही यहाँ पर कुलाल कुम्हार के द्वारा आविद्ध घुमाए गए चक्रवत चाक के समान, जैसे चका घूम रहा है, इसी प्रकार से पूर्व पूर्व प्रयोग से, पूर्व संस्कार से, आत्मा के पूर्व संस्कार ऊर्ध्वगमन जाने के हैं, तो वह कर्म का क्षय होती है, तो आत्मा पूर्व संस्कार के बल से कहाँ जाती है? ऊर्ध्वगमन, ऊपर की ओर जाती है। जैसे पूर्व संस्कार से चक्र जो है एक बार घुमाने के बाद घूमता रहता है, उसी प्रकार से आत्मा के कर्म क्षय हो, वो पूर्व संस्कार से वो ऊपर की ओर जाती है। इसलिए पहला जो कारण बताया था उसका एग्जाम्पल ये दिया। फिर दिया है व्यपगत लेप अलावु। अलावु क्या कहलाता है? तुम्बी। तुम्बी होती है, जैसे घिया, बड़ी गोल घिया आती है, उसके अंदर का सूख जाता है, वो तुम्बी बन जाती है, ठीक है ना, तुम्बी के समान। उस तुम्बी को कितनी हल्की हो गई वो सूखने के बाद। अब उसमें क्या करो, मिट्टी का लेप लगा दो, लेप लेप लगा दो मिट्टी का, और सूख जाए। तो उस लेप को, मिट्टी लेप सहित तुम्बी को नदी में डालो, पानी में डालो, जल में डालो, तो क्या हो जाएगी? डूब जाएगी। क्या हो जाएगी? डूब जाएगी। और जैसे जैसे मिट्टी निकलते जाएगी तो क्या हो जाएगी? तुम्बी ऊपर ऊपर आती जाएगी। तो व्यपगत मतलब रहित, लेप के रहित, लेप रहित होने पर, क्या हो जाने पर? लेप का अभाव हो जाने पर, व्यपगत क्षय हो जाने पर, कर्म का क्षय हो जाने पर, जैसे यहाँ पर मिट्टी का जो लेप है उसका क्षय हो जाने पर अलावुवत तुम्बी के समान, जैसे वह तुम्बी पुनः ऊपर जल के ऊपर आ जाती है, उसी प्रकार से आत्मा से कर्मों का क्षय हो जाने से, शरीर का क्षय हो जाने से वह आत्मा भी ऊपर की ओर जाने लगती है। तो दूसरा कारण क्या बताया था? असंगत्वाद।
क्या बताया था? आसंगत्वाद मतलब कि संग का अभाव, मतलब कर्म का क्षय हो जाने पर। जिस प्रकार से यहाँ पर लेप का अभाव हो जाने पर, लेप का व्यपगत मतलब अभाव हो जाने पर, क्षय हो जाने पर, अलाबो मतलब तुम्बी के समान, तुम्बी जल में जो डूबी हुई थी वह क्या हो जाती है? ऊपर आ जाती है। ऐसे ही कर्म से, आत्मा का कर्म से क्षय हो जाने पर आत्मा भी ऊपर की ओर जाती है। ये दूसरे कारण का यहाँ पर उदाहरण है। अब तीसरा जो कारण दिया था वहां पर, उसका यहाँ पर उदाहरण दे रहे हैं। एरंड बीजवत, एरंड बीजवत। एरंड क्या कहलाता है? एरंड एक जो है एक वृक्ष है और उसमें होने वाला एक फल है। जब वह सूखता है तो एकदम से खुलता है और जैसे खुलता है तो वह बीज जो है ऊपर की ओर उचकता है। क्या करता है वो? ऊपर की ओर जाता है। जैसे वो सूखा और निकला तो वह बीज जो है ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है ना, अपने उससे फल से निकल करके ऊपर की ओर जाता है। तो इस प्रकार से जैसा उस एरंड का जो बीज है वो जब अपने वो फल से बाहर निकलता है तो वह ऊपर की ओर जाता है। तो इसी प्रकार से जो आत्मा का स्वभाव है बंद छेदात, तीसरे का उदाहरण बंद छेदात, कि कर्म बंद का, जैसे वो बंद था, फल के अंदर बंद था, और जैसे फल खुला तो क्या हुआ, बीज निकल करके ऊपर की ओर गया। तो ऐसे ही जब आत्मा का बंद का अभाव हुआ, आत्मा से कर्म दूर हुआ, तो आत्मा भी कैसे उस एरंड बीज के समान क्या हुआ, ऊपर की ओर जाती है, ना नीचे जाती है, ना ना नीचे की आठों दिशाओं में जाती है, वह ऊपर की ओर जाया करती है। तो एरंड बीजवत, एरंड के बीज के समान। फिर यहाँ पर चौथा जो कारण बताया था तथा गति परिणामात, तथा गति ऊर्ध्वगमन स्वभाव होने के कारण। तो यहाँ भी एक स्वभाव दे रहे हैं, कौन सा स्वभाव? अग्नि शिखावत, अग्नि शिखावत, अग्नि की शिखा। अग्नि की शिखा कहाँ जाती है? नीचे जाती है कि ऊपर जाती है? सदा ऊपर की ओर जाती है। आप जैसे दीपक है या फिर कोई बोलते कि मोमबत्ती है, उसको जलाइए, अब उसकी शिखा कहाँ जाएगी? ऊपर जाएगी। आप उसको टेढ़ा करो तो कहाँ जाएगी? ऊपर। और नीचे कर दो तो कहाँ जाएगी? तब भी ऊपर। अग्नि की जो शिखा है कभी भी अधोगति की ओर नहीं जाती है, दाएं बाएं में नहीं जाती है, कहाँ? सीधे ऊपर की ओर। क्यों जाती है भाई? क्यों जाती है? आप क्या बोलोगे? ये तो अग्नि की शिखा का स्वभाव है, इसलिए ये ऊपर की ओर जाती है। तो तथा गति परिणामस्य, यह आत्मा का स्वभाव है कि ये ऊपर की ओर जाती है। तो तथागति परिणाम का यहाँ पर उदाहरण दिया अग्नि शिखावत। तो यहाँ पे जो पहला उदाहरण दिया है आविद्ध कुलाल चक्रवत, क्यों दिया गया है समझिए ध्यान से। जिस प्रकार आविद्ध घुमाए गए, घुमाए गए दंड से क्या करता है कुम्हार, कुलाल, कुलाल मतलब कुम्हार, चक्र मतलब चाक को क्या करता है, घुमा देता है। तो वह घुमाने के बाद छोड़ देता है, तो चक्र घूमता रहता है। क्यों घूमता है? क्योंकि कुम्हार ने जो श्रम से, पुरुषार्थ से, मेहनत से उद्योग करके उसको घुमाया था, उस श्रम का प्रभाव ये है कि वह अब श्रम नहीं कर रहा है, अब मेहनत नहीं कर रहा घुमाने के लिए, तब भी चका क्या हो रहा है, आविद्ध है, घूम रहा है, ठीक है ना, रुक नहीं रहा है, घूमा हुआ है। तो इसी प्रकार से जिस जीव ने पहले मुनि अवस्था में आदि में आत्म कल्याण के लिए पुरुषार्थ किया, प्रयत्न किया और अपने में साधना की, तपस्या की, त्याग किया और मोक्ष के लिए बहुत प्रयत्न किए, पुरुषार्थ किए, ये आत्मा के संस्कार, ये आत्मा में संस्कार डाले, कितने भवों भवों में आत्मा में संस्कार डाले मोक्ष जाने के लिए, पापों को क्षय करने के लिए, शुद्ध उपयोग की प्राप्ति करने के लिए, जो ये, ये आत्मा का जो पूर्व संस्कार था, जो पुरुषार्थ था, संयम रूप, साधना रूप, त्याग रूप, तपस्या रूप, ये पूर्व संस्कार जो है, इसके बल से, इसके बल से यद्यपि जिस समय कर्म का क्षय हुआ उस समय कोई आत्मा इस प्रकार का मोक्ष जाने के लिए पुरुषार्थ नहीं कर रहा है। जैसे कुम्हार जिस समय घड़ा बना रहा है तो उस समय अब चका घुमाने का पुरुषार्थ नहीं कर रहा है, वो, वो, वो पुरुषार्थ समाप्त हो चुका चका घुमाने का, फिर भी चका घूम रहा है। इसी प्रकार से उस समय मोक्ष का पुरुषार्थ नहीं कर रहा जिस समय समस्त कर्मों का क्षय हुआ। पूर्व संस्कार जो आत्मा ने भावना भाई थी, मुझे ऊर्ध्वगमन जाना है, मोक्ष जाना है और वो उच्च स्तर को प्राप्त होना है और आत्मा परम सुखी हो, दुख से मुक्त हो, इस प्रकार से मोक्ष के लिए जो परम पुरुषार्थ किया था, उस पूर्व संस्कार पूर्व प्रयोग के बल से आत्मा क्या है, ऊपर की ओर जाती है, ऊर्ध्वगमन करती है। ये पहला एग्जाम्पल यहाँ पर दिया, आविद्ध कुलाल चक्रवत। आपको सदवी याद हो गया होगा, अब तो कठिन नहीं लग रहा है ना, ठीक है। अब दूसरा दिया है व्यपगत, व्यपगत लेप अलावूबत। अलावूबत, अलावू मतलब होता है तुम्बी। तुम्बी में किसी प्रकार से लेप कर दिया हो, मिट्टी आदि का लेप कर दिया गया हो और उस तुम्बी को जल में डाल दिया गया हो, तो जल में वो थोड़ा भारी होने के कारण जाके जल में डूब गई, पर कब तक रहेगी उसमें? जब तक वो मिट्टी लगी है। जैसे जैसे मिट्टी घुलेगी, जैसे जैसे मिट्टी जो है धीरे धीरे हटेगी, तो क्या होगा, वह ऊपर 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 आना प्रारंभ कर देगी, ठीक है ना। व्यपगत रहित होने पर, लेप, व्यपगत लेप रहित होने पर। इसी प्रकार से जैसे जैसे आत्मा पुरुषार्थ करती है और कर्म का अभाव करती है, पहले मिथ्यात्व का अभाव करती है, अनंतानुबंधी का अभाव करती है, अप्रत्याख्यान आदि कषाय का अभाव करती है, और भी सहभागी जो प्रगतियां हैं उनका नाश करती है, क्षय करते जाती है, और ये प्रगति का धीरे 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 क्षय, जैसे तुम भी एक साथ ऊपर एक साथ नहीं आ जाती है, धीरे धीरे जब मिट्टी घुलती है तो आराम आराम से ऊपर की ओर आ जाती है, तैरने लग जाती है तुम भी, ठीक है ना। अलाबू मतलब तुम भी। इसी प्रकार से आत्मा भी धीरे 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 गुण स्थानों को चढ़ती है, कर्मों को क्षय करते करते, और फिर वह निर्वाण को प्राप्त हो जाती है, सिद्ध शिला में जाकर के विराजमान हो जाती है, सिद्ध क्षेत्र में जाके विराजमान हो जाती है, ठीक है। तो ये दूसरा उदाहरण दिया था व्यपगत लेप अलाम्बुवत, ये उदाहरण दिया गया क्यों? असंगत्वाद, असंगत होने से, असंग होने से मतलब कर्म रहित होने पर, अवस्था आत्मा का होने पर वह ऊर्ध्वगमन ऊपर की ओर जाया करती है। अब तीसरा उदाहरण यहाँ पे दिया है एरंड बीजवत। एरंड बीज जो होता है, यदि उसका छिलका निकल जाए तो वो बीज उसके अंदर जो होता है वो ऊपर की ओर जाता है। इसी प्रकार से जब हमारा जो है बंध छेदात, बंध का छेद हो जाए, बंध का अभाव हो जाए, कर्म बंध के कारण ही तो हम इस गति से उस गति में जाते थे, चारों गति चौरासी लाख योनि में भ्रमण किया करते थे, लेकिन अब उस बंध का अभाव हो गया। तो जैसे बंध का अभाव हुआ, जैसे छिलका ऊपर से हटते ही, कर्म का अभाव होते ही, जैसे आत्मा ऊपर गई, जैसे एरंड का बीज का छिलका हटते ही वह ऊपर गई, इसी प्रकार से आत्मा भी जो है वह बंध का छेद हो जाने से, बंध का अभाव हो जाने से आत्मा ऊपर जाती है, ठीक है ना। जहां जहां बंध चल रहा था तब तक आत्मा संसार दशा में थी, और जैसे जैसे बंध का अभाव हुआ, पूर्ण बंध का अभाव हुआ, तो आत्मा सीधे ऊर्ध्वगमन की ओर गई, ठीक है, ऊपर की ओर गई। तो यह तीसरा उदाहरण के माध्यम से आचार्य ने एरंड का बीज बताया, ठीक है ना। वह एरंड का बीज आप जानते हैं, एरंडी का जो तेल निकलता है, जिसको तेल खाने से पेट आदि साफ करते हैं, उसके जो पत्ते होते हैं, तो कहीं सूजन आदि हो जाए तो उसको गर्म करके, तेल में गर्म करके तवे आदि में उसको लगा लेते हैं, सूजन दूर हो जाती है। कोई दर्द होता है तो वो दर्द भी दूर हो जाता है, उसका बीज भी, उसका तेल भी काम आता है, उसका पत्ता भी काम आता है, वो एरंड। और जगह जगह रास्ते में लगे होते हैं, हम रास्ते में जब जाते हैं बहुत दिखाई देते हैं। तो वो एरंड के बीज के अंदर, अंदर एरंड फल के अंदर जो बीज है वो छिलका निकलते ऊपर जाता है। ऐसे ही आत्मक बंध का अभाव होने से ऊपर की ओर जाया करती है। ये तीसरा उदाहरण आचार्य ने बताया।
चौथा जो उदाहरण बताया, अग्नि शिखावत, अग्नि के शिखा के समान। जैसे अग्नि की जो भी शिखा हो, चाहे वो दीपक की हो, चाहे मोमबत्ती की हो, चाहे किसी लकड़ी में लगी हो, गैस में कहीं भी आग दिखाई दे रही हो, कभी भी आग नीचे की ओर जाते हुए दिखाई नहीं देगी। क्या होगा, सदा ही जैसे ऊपर की ओर जाएगी। जैसे जल, जल का बहने का स्वभाव क्या है, ऊपर की ओर नहीं, वो नीचे की ओर जाता है। ऐसे अग्नि का जलने का स्वभाव क्या है, वो उसकी शिखा ऊपर की ओर जाती है, कभी नीचे की ओर नहीं जाती है। तो ये कैसा क्यों जाती है भैया, आपको इस पर कोई क्यों करे, क्यों जाती है, तो उसका कोई जवाब नहीं है। क्या बोला जाएगा, एक ही जवाब है, स्वभाव। ये अग्नि का स्वभाव है। ऐसे ही जो आत्मा का तथा गति परिणामाच, तथा गति परिणाम, जैसे आत्मा का ऊर्ध्वगमन जाना स्वभाव है, ठीक है, जैसे अग्नि का स्वभाव ऊपर जाना है, ऐसे आत्मा का भी ऊर्ध्वगमन स्वभाव कहा गया है। ये चौथा दृष्टांत, इस चौथे दृष्टांत के माध्यम से यहाँ पर आचार्य भगवान ने अपनी बात को सिद्ध करी। पहले सूत्र में तो बताया गया था कारण, और इस सूत्र में बताया गया उनके एग्जाम्पल, उनके उदाहरण। ठीक है, इन चारों उदाहरण के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि कर्म क्षय होने के बाद आत्मा का निर्माण जो होता है वह ऊपर की ओर जाना हुआ करता है। अब कर्म का क्षय हो गया, अब आत्मा ऊर्ध्वगमन जा रही है, ऊपर की ओर गमन कर रही है, तो ऊपर ही ऊपर जाती रहेगी, जाती रहेगी, जाती रहेगी। तो आकाश तो अनंत है, आकाश अनंत है, जिसमें लोकाकाश और अलोकाकाश, तो ये ऊपर ही ऊपर जाती रहेगी, तो कितनी ऊपर तक जाएगी, क्या कभी रुकेगी भी क्या, कहीं पे जाकर के ठहरेगी भी क्या? आपने कहा स्वभाव है तो ये सिद्ध बन गई, अब अनंत काल तक चलती रहेगी, गमन करती रहेगी, ऊपर जाती रहेगी, क्या ऐसा है? तो बोले ऐसा नहीं है। उसका समाधान करने के लिए आचार्यों ने सूत्र नंबर आठवां बनाया। आइए पहले उस सूत्र का उच्चारण करते हैं, फिर समझते हैं कि आत्मा कहाँ तक ऊपर जाती है। दसम अध्याय का सूत्र नंबर आठवां, धर्मास्ति काया भावात, धर्मास्ति काया भावात। पढ़िए ढंग से देखिए, धर्मास्ति काया भावात, ठीक है ना। अब देखिए संधि करते हैं, धर्मास्ति काय, धर्मास्ति काय, अभावात, इससे निकलेगा आ, अभावात, ये पंचमी लगा, अभाव शब्द है, और पंचमी में अभावात, जैसे बालकात रामात, ऐसे अभावात, ठीक है, अभाव होने से, किसका अभाव होने से? धर्मास्ति काय, जो अस्थिकाय अपन पांच प्रकार के अस्थिकाय पढ़ते हैं, उसमें एक धर्म नाम का भी अस्थिकाय है, उसका अभाव होने से आत्मा जो है कहाँ तक जाती है? लोकाकाश के अंत तक जाती है। क्योंकि लोकाकाश के अंत के बाद, मतलब लोकाकाश के बाहर ये धर्मास्तिकाय नाम का जो ये द्रव्य है, इसका क्या है? अभाव है, इसलिए आत्मा अलोकाकाश में नहीं जाती है। धर्मास्तिकाया भावात ये सूत्र है। यदि मात्र अपन इसी सूत्र मात्र को पढ़ें तो क्या होगा कि धर्मास्तिकाय का अभाव है, इसलिए जो आत्मा ऊपर नहीं जाती है, ऐसे अर्थ निकालेंगे ना। तो भैया धर्मास्तिकाय नाम का द्रव्य का अभाव नहीं है, ठीक है ना, वो तो है, लेकिन कहाँ अभाव है? अलोकाकाश में। देखिए आकाश के दो भेद, एक लोकाकाश और एक अलोकाकाश। जहां तक सभी द्रव्य पाई जाती हैं उसे लोकाकाश, और जहां पे मात्र आकाश द्रव्य हो, अन्य द्रव्य जो है वहां ना हो, जीव नहीं है, पुद्गल नहीं है, धर्म नहीं है, अधर्म नहीं है, ये द्रव्य वहां पर नहीं है, इसलिए वो अलोकाकाश कहलाता है, ठीक है ना। तो जहां तक धर्म अस्तिकाय, धर्म द्रव्य आपको बताया था, कब बताया था? पांचवें अध्याय में, कि जो जीव और पुद्गल को चलने में सहायक होता है उदासीन रूप से, उसे धर्मास्तिकाय भावात, धर्मास्ति अथवा धर्म द्रव्य जानना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर कोई कहे कि सिद्ध की योग्यता नहीं है ऊपर जाने की, या फिर उतना ही जाना था कि धर्म द्रव्य होगा तो ले जाएगा तो नहीं, तो यहाँ पर निमित्त निमित्त संबंध समझना कि आत्मा की तो ऊर्ध्वगमन की शक्ति है, बहुत ऊपर जाने की शक्ति है, लेकिन आत्मा तभी तक ऊपर जा सकती है जब तक धर्मास्ति द्रव्य जहां तक होगा। यदि उस द्रव्य का अभाव रहेगा तो आत्मा ऊपर नहीं जा पाएगी। तो अपन ये भी कह सकते हैं कि आत्मा की वहीं तक जाने की शक्ति थी, धर्मास्तिकाय का अभाव है इसलिए आगे नहीं गई। हम ये भी कह सकते हैं कि धर्मास्तिकाय का अभाव होने के कारण आत्मा ऊपर नहीं जा पा रही है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम ये भी जानते हैं कि आत्मा में तो अनंत शक्ति है और आत्मा ऊर्ध्वगमन स्वभावी तब भी है, तब भी ऊर्ध्वगमन स्वभावी आत्मा है, क्योंकि ऊर्ध्व में जाकर के विराजमान हो गई है। हम्म तो अब धर्म अस्तिकाय, यहाँ अस्तिकाय क्यों बोला गया है? अस्तिकाय, अस्ति मतलब है और काय मतलब बहुप्रदेशी।
जो धर्म द्रव्य है, विद्यमान है, उसकी सत्ता है तो अस्थि है, और काय मतलब वो एक प्रदेशी नहीं है, बहु प्रदेशी है। कितने प्रदेशी हैं उसके? असंख्यात प्रदेशी है। लोकाकाश असंख्यात प्रदेशी है तो लोकाकाश के संपूर्ण स्थान में धर्म द्रव्य है, वह भी असंख्यात प्रदेशी है और अखंड रूप है। खंड खंड रूप में नहीं है, अखंड रूप से वह धर्म द्रव्य है। ठीक है ना? तो इस धर्म द्रव्य का अभाव जो है अलोकाकाश में है। तो इसलिए ऊपर जो तनुबात वलय तक वहां पर धर्मास्तिकाय द्रव्य वहां पाई जाती है, तो वहां तक ही आत्मा जो है जाती है और उसके बाद वहां पर जाकर के ठहर जाती है, क्योंकि वहां पर गमन रूप और गमन जिसके निमित्त से होता है वह इस गमन का अभाव होने के कारण आत्मा भी वहां पर जाकर के सदा सदा काल के लिए स्थिर हो जाया करती है। तो इस सूत्र के माध्यम से यह बताया गया है कि आत्मा का जब कर्म क्षय हो और स्वभाव उसका ऊर्ध्वगमन का हो तथा गति परिणाम हो, तो वो कब तक चलती रहेगी? तो अनंत काल तक नहीं चलती रहेगी। वह भी जो आत्मा है वहां जाकर के लोक के अंत में जाकर के ठहर जाएगी। देखिए यहाँ लिखा हुआ है लोक का अग्रभाग, ठीक है ना, अर्थात अष्टम पृथ्वी के बीचों बीच, अष्टम पृथ्वी है उसके बीचों बीच क्या बनी है? एक सिद्ध शिला बनी है। ठीक है, सिद्ध शिला से ठीक ऊपर जो है तनुवात वलय है, चित्र में देख रहे होंगे आप, ऊपर तनुवात वलय है और मनुष्य लोक के ठीक ऊपर है। वो कहाँ पर है? जितना मनुष्य लोक ढाई द्वीप है उसके ऊपर ही जाकर सिद्धशिला है, उसके ऊपर जाकर के तनुवात वलय सिद्ध क्षेत्र है जहां पर यह सिद्ध आत्माएं हुआ करती हैं। यहाँ लिखा है अष्टम पृथ्वी जो ईषत प्रागभार है वो कहाँ है? तो बोले कहाँ है? सर्वार्थ सिद्धि की जो ध्वजा है उसके बारह योजन ऊपर जाकर के सिद्धशिला है। मोटाई कितनी है उसकी? आठ योजन है। लंबाई कितनी है? सात राजू है लंबाई उसकी। चौड़ाई कितनी है? एक राजू। वो अष्टम पृथ्वी की बात कर रहे हैं। अष्टम पृथ्वी जो है सात राजू लंबाई है, उसके बीचों बीच जो है पैंतालीस लाख योजन की सिद्धशिला बनी हुई है। सिद्धशिला कहाँ पर है? तो देखिए लिखा कहाँ है, तो अष्टम पृथ्वी के मध्य में, जो ईसत प्रागभार पृथ्वी है उसके मध्य में जो है सिद्धशिला है। आकार आधे काटे नींबू के समान, जैसे नींबू को आधा काट दिया जाए तो उस नींबू के समान जो है वह सिद्धशिला है। व्यास कितना है? 45 लाख योजन का उसका पूरा व्यास है। मोटाई मध्य में आठ योजन और क्रम से घटते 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 जो है वो एक अंगुल जो है रह जाती है। इस प्रकार की उसकी मोटाई है। तो यहाँ पर अपन ने देखा कि ये सिद्धशिला और इस सिद्धशिला के ऊपर जो तनुवात वलय है वहां पर जाकर के सिद्ध भगवान जो है सदा सदा के लिए विराजमान हो जाते हैं। इस प्रकार सर्वार्थ सिद्धि के ऊपर जाके सिद्धशिला और सिद्धशिला के ऊपर जाकर के तनुवात वलय, जहां पर सिद्ध परमात्मा अनंत अनंत काल के लिए अनंत सुख भोगते हुए विराजमान हो जाया करते हैं। हम सब लोग भी सिद्ध बने इसी भावना के साथ समय हुआ, स्वाध्याय संपन्न करते हैं। आइए माँ जिनवाणी की स्तुति करते हैं। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, शोवाणी मस्तक धरु सदा देत हो धोग। हे जिनवाणी भारती तो ही जपो दिन रेन, जो तेरी शरणा धरे सो पावे सुख चैन। आशीर्वाद।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र। पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से नित्य आप तत्वार्थ सूत्र का स्वाध्याय कर रहे हैं, जो कि पारस चैनल के माध्यम से पूरे देश में प्रसारित किया जा रहा है। आप सभी के परम सहयोग से तत्वार्थ सूत्र के सातवें अध्याय तक की पुस्तक छपकर आ चुकी हैं। अब आठवें नौवें अध्याय की पुस्तक छपने जानी है, तो आप भी अगर इस पुस्तक को छपवाने में अपना सहयोग प्रदान करना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें और शास्त्र छपवाकर पुण्य अर्जन करें। जय जिनेन्द्र।